आप सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आप लोग की पढ़ाई लिखाई कैसे चल रही है? उम्मीद करता हूं कि आप बहुत अच्छे से होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई भी बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा होगा। ठीक है स्टूडेंट, तो आज फिर मैं एक नए लेक्चर के साथ आपके सामने आ गया हूं। यह वीडियो लेक्चर CLASS 10th के CBSE बोर्ड के स्टूडेंट के लिए है, उन स्टूडेंट के लिए जो साइंस में compartment exam का प्रिपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, तो इसके पहले मैं दो वीडियो लेक्चर बना चुका हूं। दो वीडियो लेक्चर में पहला वीडियो लेक्चर मैं बताया हूं कि कौन-कौन सा टॉपिक ऐसा है जो फिजिक्स में डिलीट कर दिया गया है, यानी कि कोर्स से हटा दिया गया है। और दूसरा वीडियो लेक्चर में बताया हूं कि कौन-कौन सा टॉपिक ऐसा है जो compartment exam के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है ना, यानी कि इंपॉर्टेंट है। खैर मैं ये भी बोला था कि इंपॉर्टेंट तो सब कुछ है, लेकिन सबसे ज़्यादा क्या इंपॉर्टेंट है, किसके आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, उसके बारे में मैं आपको बताया था सेकंड वीडियो लेक्चर में। तो आज मेरा ये तीसरा वीडियो लेक्चर है। इस तीसरे वीडियो लेक्चर में मैं आपको लाइट के बारे में पढ़ाने वाला हूं कि लाइट क्या है, जिसमें दो हम पार्ट देखेंगे, रिफ्लेक्शन और refraction. तो आज फिलहाल हम रिफ्लेक्शन के बारे में तो पूरी की पूरी जानकारी हासिल कर ही लेंगे। ठीक है बेटा, तो आप लोग तैयार हो जाइए पढ़ने के लिए, पेन और कॉपी निकाल लीजिए। अगर आप साथ-साथ नोट्स बनाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी, तो आप बिल्कुल साथ-साथ नोट्स बनाएं, जहां आपको लगे कि ये चीजें लिख लेनी चाहिए आप वीडियो को पॉज करिए और नोट्स साथ-साथ बनाते रहिए। ठीक है, इसके अलावा बायोलॉजी का भी वीडियो लेक्चर आ रहा है जो कि सुमन मैम बना रही हैं, केमिस्ट्री का वीडियो लेक्चर आ रहा है जो कि शिल्पी मैम बना रही हैं, और फिजिक्स का तो साथ-साथ मैं बना ही रहा हूं। ठीक है, तो ठीक है, आज हम देखेंगे कि लाइट, ठीक है ना बेटा, लाइट क्या होता है, सबसे पहले इसके बारे में जानेंगे। चूंकि मेरा चैप्टर ही है चैप्टर फर्स्ट, ठीक है बेटा, चैप्टर फर्स्ट है हमारा, आप जानते हो कि चैप्टर पहला हमारा है लाइट। ठीक है बच्चों, तो लाइट में स्टूडेंट हम दो पार्ट देखेंगे, एक देखेंगे कि रिफ्लेक्शन और एक देखेंगे refraction. ठीक है, लो दो पार्ट देखना हम लोग को, पहला देखना है बेटा रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन, और दूसरा देखना है हमको refraction. ओके, तो पहला पार्ट ये रिफ्लेक्शन के बारे में जो फर्स्ट पार्ट है, इसको मैं आपको आज जरूर समझा दूंगा कि रिफ्लेक्शन क्या होता है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है, मिरर क्या है, इन सब के बारे में मैं आपको जरूर बता दूंगा। और refraction हम लोग आगे के कुछ लेक्चर्स में देखेंगे, जब तक मतलब क्योंकि बीच में अभी आप जानते हो कि मिरर फार्मूला आएगा और मिरर फार्मूला पे बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस आता है, और मैं बोला भी था कि इंपॉर्टेंट टॉपिक में मिरर फार्मूले पे क्वेश्चंस आता है हमेशा, मतलब हर साल बोर्ड में मिरर फार्मूले पे क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। ठीक है, तो ठीक है, सबसे पहले लाइट क्या है, लाइट के बारे में जान लेते हैं, लाइट के बारे में समझ लेते हैं। मैं डेफिनेशन नीचे लिख दिया करूंगा, लेकिन फिलहाल मैं सिर्फ और सिर्फ आपको उसकी कॉन्सेप्ट जो है उसको समझाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। तो देखो स्टूडेंट, मैं एक छोटा सा मतलब क्या बोलते हैं आपको चीजें बता रहा हूं, आप ध्यान ध्यान दो इसको। तो ठीक है, आज लाइट के बारे में सबसे पहले मैं आपको समझाऊंगा, क्योंकि मेरा ये जो चैप्टर है वो लाइट के अंतर्गत ही आता है, चाहे वो रिफ्लेक्शन का फिनोमिना हो, चाहे वो Refraction का फिनोमिना हो, ये सब लाइट के अंतर्गत आता है। तो पहले लाइट के बारे में मैं आपको समझा देता हूं। हाँ, मैं ये भी जानता हूं कि आप जरूर ये सुने होंगे कि लाइट एक प्रकार की ऊर्जा है, मैं भी यही बताने वाला हूं, लेकिन कुछ और भी चीजें लाइट के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। चलिए, मान लो बेटा कि आपको एक फिजिक्स की किताब ढूंढनी थी और वो फिजिक्स का किताब एक रूम में रखा था। जैसे ही आप रूम में इंटर किए, अंधेरा था, वहां कोई लाइट नहीं था, यानी कि बल्ब मतलब क्या बोलते हैं नहीं जल रहा था, ट्यूबलाइट भी नहीं जल रहा था, ना टॉर्च, कुछ भी नहीं था, यानी सब जगह से पूरी चारों तरफ से वो अंधेरा था, ठीक है ना। तो क्या आप उस फिजिक्स की किताब को देख पाओगे? नहीं देख पाओगे। क्यों? क्योंकि रूम में चारों तरफ से क्या है बताओ, अंधेरा। अब आप क्या करोगे कि अब आप कोई लाइट सोर्स की तलाश करोगे कि कोई लाइट सोर्स हमको मिल जाए जिसकी वजह से हम क्या बोलते हैं पूरे रूम में प्रकाश फैलाएं और उस वस्तु को देख सकें। तो आप मान लीजिए दौड़ कर गए और दूसरे वाले रूम से टॉर्च रखा था, उस टॉर्च को लेकर आए। तो अब टॉर्च को लेकर आने के बाद जो है आप क्या करोगे, ऐसे ही आप इसको दबाओगे। जैसे आप टॉर्च की बटन को दबाओगे, टॉर्च से जो रेज निकलेंगी, जो किरणें निकलेंगी, वो रूम में फैल जाएगा, ठीक है। तो आपको वह वस्तु दिखने लगता है। ऐसा आप देखे होंगे कि तो वह वस्तु आपको दिखने लगता है। आइए बात करते हैं कि इसके पीछे की कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे वह वस्तु हमें दिखने लगता है, ठीक है। आइए, जैसे मैं एक चित्र बना दे रहा हूं रैंडम। मान लीजिए ये आपका रूम है। लो भाई, मैं रैंडम एक चित्र बना दिया। वैसे तो मेरा आर्ट बहुत अच्छा है नहीं, लेकिन मैं बना दिया। यहाँ मैंने टॉर्च बना दिया, यहाँ मैंने बुक बना दिया, ठीक है ना। फिजिक्स का है, क्योंकि मैं फिजिक्स का ही टीचर हूँ तो मैंने फिजिक्स का ही किताब बनाया है, ठीक है। अब बेटा जैसे ही आप ये बटन ऑन करोगे, ठीक है ना, वैसे आप देखोगे कि जो रेज हैं वो निकलने लगेंगी, ठीक है, रेज फैलने लगेंगी। कुछ रेज जाके इस बुक पर टकराएगी और कुछ रेज हो सकता है कि इससे दूर निकल जाए, हो सकता है भाई, देखो देखो ये रेज देखो बाहर निकल गया, ठीक है ना। तो जो रेज बेटा, यानी कि जो किरणें किताब पे जाके टकराई हैं, तो वो रिफ्लेक्ट होकर वापस आती हैं, ठीक है ना, मतलब मुड़कर टकराकर वापस आती हैं। खैर रिफ्लेक्शन क्या है मैं ये भी आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो वो बेटा टकराकर वापस आती हैं। तो जैसे बेटा ये टकराकर वापस आई, ये देखो ये लो, ये टकराकर वापस आई, टकरा टकरा कर ये वापस आ रही है, ठीक है। तो वैसे ही मान लो बेटा कहीं जो देखने वाला है, यानी कि जो ऑब्जर्वर है वो इसका नेत्र है भाई ऑब्जर्वर का, ये नेत्र है ऑब्जर्वर का, ठीक है ना। तो ये ऑब्जर्वर है भैया, ओबी, ओबी मैंने समझ जाना बेटा, ऑब्जर्वर की बात मैं कर रहा हूं। तो उसके जब ये नेत्र पर ये रेज जो है, ये जो रेडिएशन है, ये, ये जब टकरा कर आई तब जाके यह वस्तु हमें दिखा। अगर यह रेडिएशन मतलब ये रेज अगर टकरा कर वापस ना आई होती और हमारी आंखों पे ना पड़ती तो वह वस्तु हमें दिखाई नहीं देता। तो ये बात पहले क्लियर कर लो कि कोई वस्तु हमें तभी दिखाई देता है जब लाइट सोर्स से चलने वाला रेज उससे टकराकर हमारी आंखों तक आता है। अगर वह हमारी आंखों तक ना पहुंचे तो वह वस्तु हमें दिखाई नहीं देता है। बात समझ में आया? और दूसरी बात कि लाइट एक एनर्जी है, मतलब एक एनर्जी का रूप है, तो वो तो सही है कि लाइट एक एनर्जी है, क्योंकि हम लोग इसका बहुत सा घटना आज के समय पे देख रहे हैं, ठीक है ना। सोलर कुकर और बहुत से सोलर क्या बोलते हैं सेल है, सोलर पैनल्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग देखते होंगे कि प्रकाश से एनर्जी को स्टोर करते हैं। तो लाइट जो है वो एनर्जी का एक फॉर्म तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ आपको मैं ये भी बता दिया कि कोई वस्तु जो लाइट की उपस्थिति में दिखता है, यानी कि लाइट की प्रेजेंस में दिखता है, वो क्यों दिखता है। अगर रेडिएशन टकराकर हमारी आंखों तक पहुंचा, उस वस्तु से, मतलब उस वस्तु से टकराकर हमारी आंखों तक पहुंचा, तब तो वह वस्तु हमें दिखाई देगा। लेकिन अगर वह रेडिएशन टकराकर हमारी आंखों तक नहीं पहुंचा तो वह वस्तु हमें दिखाई नहीं देगा। तो ये पहला आप जो मतलब लाइट के बारे में कॉन्सेप्ट मैं बताया वो कहीं जरूर स्टोर कर लीजिए कि कोई भी वस्तु हमें तभी दिखाई देता है जब वस्तु से टकराकर रेडिएशन हमारी आंखों तक पहुंचता है। बात समझ में आया कि नहीं आया? तो ये लाइट की कॉन्सेप्ट हो गई, ठीक है। आइए अब बात करते हैं कि लाइट के कितने क्या बोलते हैं सोर्स हैं, कौन कौन सा सोर्स है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है बेटा। तो लाइट के बेटा देखो दो सोर्स हैं, ठीक है ना, दो सोर्स हैं। पहला है बेटा, ठीक है ना, पहला है बेटा आपका luminous source of light, luminous source of light, ठीक है। और दूसरा बेटा non luminous source of light, ठीक है। अब आइए इसके बारे में समझते हैं कि ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट क्या है और non luminous source of light क्या है। देखो बेटा, सोर्स, सोर्स ऑफ लाइट का मतलब यह हो गया कि जहां से प्रकाश निकलता है, जैसे टॉर्च, मोमबत्ती, बल्ब, ट्यूबलाइट, सूर्य, चंद्रमा मतलब सन, मून, ठीक है ना, ये सब हमारे बताओ क्या है, बताओ, सोर्स ऑफ लाइट है। तो इसमें से बेटा ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट वह होता है जो अपने अंदर से स्वयं प्रकाश को निकालता है, खुद से प्रकाश को निकालता है, वह ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट होता है। यानी कि जो स्वयं से लाइट का उत्सर्जन करे, इमिशन करे, वह हमारा है ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट। जैसे सूर्य, सूर्य से जो बेटा प्रकाश आता है वो उनके खुद का होता है। तो जो सूर्य है यानी कि जो सन है वो हमारे ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट है। Non luminous source of light जो खुद से प्रकाश का यानी जो खुद से लाइट का उत्सर्जन ना करें, दूसरों के कारण चमकें, दूसरों के कारण वो ब्राइट करें, तो वो होता है non luminous source of light. जैसे चंद्रमा, चंद्रमा से जो आप देखते हो कि चांदनी रात में जो प्रकाश निकलता है वो उनका खुद का नहीं होता है, वह जो है सूर्य का प्रकाश होता है, वह सूर्य के प्रकाश के कारण चमकता है। तो जो मेरा चंद्रमा हो गया वो non luminous source of light हो गया। बस समझ आया? जैसे मेरा टॉर्च, आओ बात करते हैं टॉर्च की। अब टॉर्च क्या है? तो टॉर्च में जो मतलब आप जब जलाओगे तो उससे जो प्रकाश निकलेगा वो उसकी खुद का प्रकाश होगा, भाई खुद का प्रकाश होगा। तो जो मेरा टॉर्च है वो ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट है। लेकिन अगर वो टॉर्च की लाइट जा रहा है और जाने के बाद मान लीजिए, अ, कोई बहुत चमकीला क्या मतलब, अ, बहुत स्मूथ मतलब सरफेस है, जैसे मान लो, अ, थाली है, उस थाली का मतलब क्या बोलते हैं जो पीछे का क्या बोलते हैं सरफेस है, उस पे टकराया तो थाली देखोगे कि बहुत तेज चमकेगा, बहुत उसमें मतलब बहुत ब्राइटनेस उत्पन्न होगा। तो जो थाली है उस टाइम पे non luminous source of light है। तो इतनी बातें तो आपको क्लियर हो गया होगा कि ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट क्या है और non luminous source of light क्या है। अच्छा, एक चीज और मैं आपसे पूछूंगा कि अगर आप कभी रात में मान लीजिए आप रोड पे ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है ना, बाइक से या कार से, किसी भी चीज से, ठीक है, तो आप देखते होंगे कि रोड के बीच में जो डिवाइडर के रूप में जो रेडियम लगा होता है वो बहुत तेज चमकता है और जैसे लगता है कि वो जल रहा है, मतलब वो येलो कलर का पूरा का पूरा मतलब लाइट दे रहा है, प्रकाश दे रहा है, ऐसा लगता है कि वो मतलब, अ, वो कोई लाइट सोर्स रखा हुआ है। लेकिन बेटा आप जैसे ही आप पार जाओ, यानी कि आप क्या बोलते हैं गाड़ी को लेकर उस रेडियम को क्रॉस कर जाओ और फिर पीछे मुड़ के देखो तो वो रेडियम नहीं जल रहा होगा। तो जो मेरे मतलब क्या बोलते हैं बाइक के या मतलब मेरी कोई भी जो गाड़ी है उससे जो लाइट निकल रहा है, उसके हेडलाइट से मान लीजिए जो लाइट निकल रहा है वो तो बेटा ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ है, ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट है जो हेडलाइट है। लेकिन वो जो लाइट जाके उस रेडियम पे पड़ रहा है, उसके बाद जो रेडियम चमक रहा है तो वह बेटा non luminous source of light है। बात समझ में आया? यानी कि ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट और non luminous source of light में आपको डिफरेंस पता चल गया होगा। ल्यूमिनियस सोर्स ऑफ लाइट में खुद का प्रकाश होता है और non luminous source of light में जो सोर्स होता है उसके खुद का प्रकाश नहीं होता है, बल्कि वो किसी और के कारण चमकता है। बात समझ में आया? आइए अब बात करते हैं कि बीम ऑफ लाइट क्या है और बीम ऑफ लाइट कितने प्रकार के होंगे। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं।
लो भाई मैं सब बना दिया। तो अब देखो बेटा, ए, तीन, तीन है, एक कन्वर्जेंट, एक डाइवर्जेंट और एक पैरेलल। अब कन्वर्जेंट में देखो क्या हो रहा है कि जो रेज है वो किसी एक पॉइंट पर आकर देखो मिल रही हैं। जैसे भाई मैं सपोज that दो टॉर्च ले लूं, दो टॉर्च, ठीक है ना, दो टॉर्च ले लूं और उन दोनों टॉर्चों की रेज को किसी एक पॉइंट पर, ठीक है ना, ऐसे देखो, देखो दोनों टॉर्च, टॉर्चों की जो रेज है वो किसी एक पॉइंट पर ले जाके मिलाऊं तो वो जिस पॉइंट पर मिल रही हैं, ठीक है ना बेटा, वो देखो पहली वाली रेज, दूसरी वाली रेज, तीसरी वाली रेज, ये तीनों के तीनों एक पॉइंट पे जाके मिल रही हैं, तो ऐसी रेज कहलाती हैं कन्वर्जेंट। यानी कि जब रेज किसी एक पॉइंट पे जाके मिले तो एक हो गया कन्वर्जेंट। बात आ गया डाइवर्जेंट, तो डाइवर्जेंट इसका उल्टा हो गया, यानी कि एक पॉइंट से ये मिलती नहीं है बल्कि एक पॉइंट से ये अलग-अलग डायरेक्शन में जाती हैं। जैसे ये टॉर्च की लाइट है, लो भाई इसको टॉर्च मान लो, तो इन दोनों को इस पॉइंट से देखो, इस पॉइंट से एक टॉर्च को मैं इधर जलाऊं और इस टॉर्च को मैं इधर जलाऊं, तो ये जो रेज जा रही हैं इनको बोलेंगे डाइवर्जेंट। और फिर पैरेलल बेटा, यानी कि दो टॉर्च ले लो और उनको एक दूसरे के पैरेलल रख लो और फिर टॉर्च जलाओ। जब टॉर्च जलाओगे तो देखोगे जो रेज जाएंगे वो कैसे जाएंगे बताओ, पैरेलल। तो ये हो गई पैरेलल बीम ऑफ लाइट। तो आपको बीम ऑफ लाइट के बारे में भी पता चल गया, ठीक है ना। इसके पहले मैं लाइट के बारे में बताया था। अब बात करते हैं लाइट की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में, ठीक है ना। तो लाइट की प्रॉपर्टीज के बारे में देख लेते हैं भाई, ठीक है स्टूडेंट। वैसे तो बेटा लाइट की बहुत सी प्रॉपर्टीज हैं, लेकिन चार पांच प्रॉपर्टीज मैं बता दे रहा हूं, हो सकता है एग्जाम में लिखने के लिए आ भी जाए। तो बेटा पहली प्रॉपर्टी तो मैं इसका ये बताऊंगा, ठीक है ना। पहला प्रॉपर्टी कि बेटा लाइट जो होता है वो हमेशा सीधी रेखा में चलता है, यानी कि स्ट्रेट पाथ पर ट्रेवल करता है। इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं रेक्टिलीनियर प्रॉपर्टी, ठीक है ना। तो इसका मतलब हमेशा लाइट जो होता है वो कैसे चलता है बताओ, स्ट्रेट पाथ पर, ठीक है ना। ये पहला पॉइंट हो गया, ठीक है। दूसरा पॉइंट बेटा, दूसरा पॉइंट मैं आपको बता दूं कि जो बेटा लाइट होता है वो एक प्रकार से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। क्या है बताओ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जो कि आप आगे जानोगे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होता है। खैर इतना जान लो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ऐसा वेव है जिसको चलने के लिए मीडियम की कोई जरूरी नहीं है, बिना मीडियम का भी वो ट्रेवल कर सकता है, यानी कि वो वैक्यूम में भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकता है। बात समझ में आया? अच्छा, तो ये एक प्रकार से क्या है बताओ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है, वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ओके। थर्ड बात बेटा, अगर यह वेव है तो इसकी कोई ना कोई वेवलेंथ होगा। तो देखो लाइट प्रकाश दो होता है बेटा, एक विजिबल और एक इनविजिबल, ठीक है ना। तो जो विजिबल लाइट होती है, जो विजिबल रेज होती है, उनका जो वेवलेंथ होता है वह 3900 एंगस्ट्रॉम से, ठीक है, एंगस्ट्रॉम से 7800 एंगस्ट्रॉम, ठीक है, 3900 एंगस्ट्रॉम से 7800 एंगस्ट्रॉम के बीच होता है। बात समझ में आया? अब बात करते हैं इसकी चौथे प्रॉपर्टी की। तो बेटा जो लाइट होता है वह हमेशा जो रेयर मीडियम होता है, रेयर मीडियम उसमें तेज चलता है और जो डेंसर मीडियम होता है उसमें बेटा वो स्लो चलता है, ठीक है ना। रेयर और डेंसर क्या है ये आगे हम चैप्टर में जिक्र करेंगे जब refraction ऑफ लाइट बताएंगे, ठीक है। तो रेयर मीडियम में स्लो चलता है और डेंसर मीडियम में क्या करता है बताओ, वो तेज चलता है, यानी कि अधिक स्पीड से चलता है। और सबसे ज्यादा लाइट की जो स्पीड होती है वो वैक्यूम या एयर में होता है। कितना स्पीड होता है वैक्यूम या एयर में, ठीक है ना। एयर में इसका जो स्पीड होता है बेटा v is equal to three into ten to the power eight metre per second, इतनी लगभग इसकी स्पीड होती है। बात समझ में आया? तो आपकी ये चौथी प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है ना। पांचवा प्रॉपर्टी मैं आपको एक बता दूं बेटा, ठीक है ना, पांचवा प्रॉपर्टी कि अगर लाइट है और वह एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहा है, जैसे मान लो एयर से जा रहा है वाटर में या एयर से जा रहा है ग्लास में, तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो चेंज नहीं होती है, यानी कि जो उसकी फ्रीक्वेंसी है वो नो चेंज, ठीक है ना, वो चेंज नहीं होगा। तो क्या बात आपको समझ में आया? तो ये बेटा पांच प्रॉपर्टीज है लाइट की, ठीक है ना, जो मैं आपको बताया एक एक करके। पहली चीज तो बताया कि लाइट की रेक्टिलिनियर प्रॉपर्टी, यानी कि लाइट हमेशा सीधी रेखा में चलता है। दूसरा मैंने बताया कि लाइट एक ईएमडब्ल्यू यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। तीसरा बात मैं बताया कि लाइट की जो वेवलेंथ है वो उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के बीच है। लाइट एयर या वैक्यूम में सबसे अधिक speed three into ten to the power eight metre per second से चलता है। और पांचवा मैंने बताया कि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो वह उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वह चेंज नहीं होती है। तो उम्मीद है कि आज आपको जो तीन कॉन्सेप्ट मैं बताया, लाइट, बीम ऑफ लाइट और प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट, ये तीनों कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया। ठीक है स्टूडेंट, आप खूब मन लगा के पढ़िए लिखिए। मेरा लेक्चर आज का यहीं समाप्त होता है। फिर अगले लेक्चर में हम बताएंगे आपको कि रिफ्लेक्शन क्या है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है और भी कुछ चीजें, ठीक है ना, जो उसमें क्या बोलते हैं बताया जा सकता है, तो सब सारी चीजें बताया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, फिर मिलेंगे। चलते चलते नाम तो सुना ही होगा।